हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, घर हो या किचन, अगर आप कहीं भी काम कर रहे हो तो बहुत ही अलर्ट रहना पड़ता है, वरना हो सकता है बहुत ही बड़ा नुकसान। आज की वीडियो में बहुत ही बढ़िया इन्फॉर्मेशन देने वाली हूँ और वीडियो देखने के बाद आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसमें बहुत सारी ऐसी tips and tricks हैं जो आपके बहुत काम आएगी, साथ ही साथ आपके घर के खर्चे भी कम हो जाएंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो रोज़ की तरह एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, बढ़ते हैं अपने tips की तरफ। फ्रेंड्स, हमारा पहला टिप है मिक्सी के जार को लेकर। मिक्सी के जो जार होते हैं हमारे घरों में, कई बार क्या होता है, हम इसमें लहसुन और प्याज पीस लेते हैं या फिर कोई ऐसा मसाला पीस लेते हैं जिसकी वजह से जार में बहुत ही ज़्यादा स्मेल आने लगती है। मसालों का पीलापन जार के अंदर आ जाता है। तो जो स्मेल होती है ना लहसुन प्याज की, जब हम बाकी मसालों को पीसते हैं या कोई भी चीज़ पीसते हैं तो उसकी स्मेल इसके अंदर भी आ जाती है। ये समस्या हर हाउसवाइफ को झेलनी पड़ती है। इसके लिए बहुत ही छोटा सा उपाय है। आप ले लीजिए कोई भी न्यूज़पेपर और उसे इस तरह फाड़ लीजिए टुकड़ों में। न्यूज़पेपर तो हम सभी के घर में आता है। कोई भी पुराना न्यूज़पेपर आप ले लीजिए और इसके छोटे-छोटे टुकड़े कर लीजिए इस तरह, और इसको अब हम डाल देंगे मिक्सी के जार में। जार अच्छे से न्यूज़पेपर के टुकड़ों से भरा होना चाहिए। अब हम डालेंगे थोड़ा सा मीठा सोडा, यानी कि खाने वाला सोडा। इसके बाद हम डाल देंगे थोड़ा सा नींबू। आप चाहें तो सफ़ेद सिरके का भी यूज़ कर सकते हैं नींबू की जगह पर, आपके पास जो हो आप उसे यूज़ कर लीजिए। अब हम इसमें डाल देंगे पानी। पानी अच्छी तरह से इसमें भरा होना चाहिए। अगर आपके जार में बहुत ही ज़्यादा स्मेल है तो इसे आप दो घंटे के लिए या रात भर के लिए इसे ढक्कन लगाकर छोड़ दीजिए। अगर आपको लगता है आपका जार तुरंत क्लीन हो जाएगा, ज़्यादा स्मेल नहीं है, तो ये प्रोसेस करके आप मिक्सी के जार को चला दीजिए। आप चाहे तो 10 से 15 मिनट तक रख सकते हैं या फिर मिक्सी को तुरंत चला लीजिए। मैंने इसे चला दिया है। हमारे मिक्सर का कुछ ये हाल हुआ है। आप ये जो पेपर के टुकड़े उन्हें फेंक देंगे और जार को पानी से साफ़ कर देंगे। दोस्तों, इस प्रोसेस के बाद जो जार का पीलापन है वो तो ख़त्म हो ही जाता है। मिक्सी के जार में जो स्मेल थी वो भी पूरी तरह से निकल जाती है। तो आशा करती हूँ दोस्तों ये टिप आप सभी के लिए यूज़फुल रहे और बहुत पसंद आए। तो चलिए बढ़ते हैं अपने अगले टिप की तरफ। फ्रेंड्स, हमारा अगला टिप है बड़ी इलायची को लेकर। घर में बहुत सारी ऐसी चीज़ होती हैं जो हमारे इंस्टेंट पेन के इलाज के लिए बहुत ही ज़रूरी होती है, हमें बस इनकी जानकारी नहीं होती।
जब हमारे दांत में दर्द शुरू होता है तो वो चीज़ हम ज़रूर ट्राई करते हैं। पहला तो है लौंग, जो कि अधिकतर लोगों को पता ही होता है। दूसरा बहुत कम लोग जानते हैं, वो है बड़ी इलायची। इलायची के जो दाने हैं ना, बहुत ही कारगर माने गए हैं। तो इन दानों में से दो से तीन दाने ले लीजिए और दांत के बीच में दबा लीजिए। तो बिल्कुल लौंग जैसा ही प्रोसेस है। तो आपको दांत में दर्द से छुटकारा मिल जाएगा कुछ देर के लिए। इस तरह आप इंस्टेंट रिलीफ आराम से पा सकते हैं। बाद में आप किसी डॉक्टर को दिखा लीजिए। ये दादी नानी के नुस्खे हैं जो पुराने समय से चलते आ रहे हैं। तो आशा करती हूँ दोस्तों ये वाली टिप आप सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी और बहुत ही फ़ायदेमंद रहे। तो चलिए बढ़ते हैं अपने अगले टिप की तरफ। तो चलिए फ्रेंड्स बढ़ते हैं अपने अगले टिप की तरफ। अगला टिप है हमारा पॉलीथीन से रिलेटेड। कभी-कभी आपने देखा होगा हमारा जो डस्ट पिकर होता है उसमें हम कूड़ा उठाते हैं तो बहुत ही ज़्यादा गंदा हो जाता है। तो इसके लिए भी एक trick बता रही हूँ आपको क्या करना है। कोई भी पुरानी पॉलीथीन ले लेना है। पॉलीथीन लेने के बाद आपको और जो ये डस्ट पिकर है उस पर पॉलीथीन को इस तरह से चढ़ा लेंगे। ये देखिए मैंने जैसे चढ़ा दिया है, आप भी बिल्कुल वैसे ही चढ़ा दीजिए। अब आप कोई भी कूड़ा उठाएंगे तो देखेंगे ये गंदा नहीं होगा। तीन या चार दिन बाद आप पॉलीथीन को निकाल कर फेंक दीजिए, आपका डस्ट पिकर भी गंदा नहीं होगा और आपको धुलना भी नहीं पड़ेगा। या फिर आप एक और काम कर सकते हैं, हमने जो गांठ लगाई है ना, कूड़ा चढ़ा लीजिए और गांठ को खोलकर पन्नी को इस तरह से पलट दीजिए। जब आप इसको पलट देंगे तो सारा का सारा कूड़ा पॉलीथीन के अंदर आ जाएगा और ये डस्ट पिकर भी गंदा नहीं होगा। तो फ्रेंड्स आशा करती हूँ ये वाली टिप आप सभी लोगों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है और साथ ही साथ यूज़फुल भी है। तो चलिए फ्रेंड्स बढ़ते हैं अपने अगले टिप की तरफ। फ्रेंड्स हमारा अगला टिप भी पॉलीथीन को लेकर है। कई बार क्या होता है, जब हम नए आलू लेकर आते हैं तो आपने देखा होगा हमारे जो हाथ होते हैं काले काले धब्बे पड़ जाते हैं। ये जो देखने में बहुत ही ज़्यादा ख़राब लगते हैं। चार से पाँच दिन तक वो निशान हमारे अंगूठों पर, हाथ पर बने रहते हैं। तो इसके लिए एक छोटा सा टिप है, आपको क्या करना है, आपको हाथों पर इस तरह से पॉलीथीन पहन लेना है। इसके बाद आप फटाफट अपने आलू को छील लीजिए।
जब हम कच्चे केले या सूरन काटते हैं तो हाथों में खुजली हो जाती है, या जब हम कभी-कभी कटहल काटते हैं तो चिपचिपा सा हमारा हाथ हो जाता है। तो आप इसका यूज़ करके अपने हाथों को बचा सकते हैं, जिससे आपके हाथ भी काले नहीं पड़ेंगे और खुजली भी नहीं होगी। तो आशा करती हूँ दोस्तों ये वाली टिप आप सभी को बहुत पसंद आए और यूज़फुल रहे। इस तरह आपके घंटों का काम मिनटों में हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स बढ़ते हैं अपने अगले टिप की तरफ। फ्रेंड्स हमारा अगला टिप भी पॉलीथीन से रिलेटेड है।
कई बार हम मोजे पहने रहते हैं तो हमें पानी का कोई भी काम करना होता है, जैसे कपड़े धुलना या पोछा लगाना हो, तो आपने देखा होगा हमारे मोजे भीग जाते हैं। तो ऐसा क्या करें जिससे हमारे मोजे भीगे ना और हमारा काम भी आसानी से हो जाए। तो इसके लिए मैं छोटा सा trick बता रही हूँ। आप पॉलीथीन ले लीजिए, आप कोई भी पुरानी पॉलीथीन को यूज़ कर सकते हैं और इस तरह से पॉलीथीन को पहन लीजिए। इस तरह चप्पल पहनने पर भी हमारे मोजे गीले नहीं होंगे और सारे के सारे काम आसानी से हो जाएंगे और हमें ठंड भी नहीं लगेगी। I hope ये trick आप सभी को अच्छी लगी और यूज़फुल रहे। तो फ्रेंड्स, ये थी मेरी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ आपको यूज़फुल और अच्छी ज़रूर लगी होगी और आप अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में ज़रूर से ज़रूर शेयर कीजिए जिससे ये tips उनके भी काम आ सके।